नमस्ते दोस्तों स्वागत है आपका आपके अपने ही चैनल प्रोकुंजी में दोस्तों आज की वीडियो में बात करने वाले हैं टाटा पावर और आयोसी इंडियन ओयल कोपरेशन लिंपिटेड स्टॉक के बारे में यह दो स्टॉक के बारे में हम जानेंगे क्योंकि दोस् स्टॉक में अगर हमें एंट्री बनानी है तो किस प्राइस पर बनाएं सौट टम और लॉंग टम के लिए और सौट टम और लॉंग टम में हमें दोनु स्टॉक में क्या टार्गेट देखने को मिल सकते हैं इस बारे में हम डेटेल एनलीसिस करेंगे तो चली दोस्तों नमें इस स्टॉक में अल्मोस्ट डेड़ पर्संट की पॉजिटिव क्लोजिंग देखने को मिली है और आज का डेका इसका आई था दोस्तों सोला का दोस्तों टाटा पावर की स्टॉक में जो न्यूज है उस न्यूज को जानने से पहले अगर आपने अभी तक हमारा यू इस टेलिक्राम पर मिल जाएगी जो भी मार्केट में न्यूज चल रही है वो सभी न्यूज आपको मिल जाएगी और आप अप्षन करते हैं तो ऑप्षन के लिए आपको कzić कर सकते हैं दोस्तों टाटा पावर में जो च्राइव न्यूज यह है कि टाटा पावर एकctions पावर का जो इंस्टॉलेशन होगा चार्जिंग का उसका इंपेक्ट हमें अभी तो नहीं लेकिन आने वाले टाइम में यानि की लॉंग टम में काफी पॉजिटिव इंपेक्ट देखने को मिल सकता है दोस्तों इसलिए टाटा पावर लॉंग टम के लिए बहुत ही अच्छ चार्जिंग स्टार्ट हो जाएगा तो उसका पॉजिटिव इंपेक्ट हमें टाटा पावर में देखने को मिलेगा इसलिए दोस्तों टाटा पावर के स्टॉक को आप वाच करना वंद कर दीजिए जब भी डाउन आता है आप फिर से और क्वांटिटी टाटा पावर की ल अब चंटिनि डाउन आ रहा है आज के दिन आम इस स्टॉक में एक अच्छा सा रिवर्सल देखने को मिला लेकिन आप देख सकते हैं कि कल जब इस टॉक ने दोस्तों चार्ज एक रिवर्सल बनाया और आज भी अच्छा रिवर्सल दिखाया है आप इस स्टॉक को जो भी और 185 के भी टार्गेट देखने को मिल सकते हैं लेकिन अगर यह 185 ब्रेक करता है तो दोस्तो हमें Tata पावर में बड़ा फॉल देखने को मिल सकता है 150-160 का फॉल देखने को मिल सकता है लेकिन दोस्तो इतना बड़ा डाउंटेड नहीं चल रहा है निप्टी में कि उसकी वज़े से हमें Tata पावर में 200 ब्रेक होता हुआ दिखाई दे आप Tata पावर को इस प्राइज पर बाई करें और सौट तम के लिए और लॉन तम के लिए होल्ड करगे आपको Tata पावर में काफी अच्छी रिटर देखने को जरूर मिलेंगे अब हम सेकेंड स्टॉक के बारे में जानेंगे जो है आईयोसी दोस्तों इंडियन ओल कोप्रेशन लिमिटेट स्टॉक के प्राइट चल रही है 109.50,109 और आज के दिरह में इस स्टॉक में 0.5% की पॉजिटिव क्लोजिंग भी देखने को मिली है दोस्तों इंडियन ओल में आईयोसी में जो न्यूज है वो न्यूज यह है कि आईयोसी ने 4.93% का स्टेक लिया है इंडियन गेस एक्सचेंज में और साथी दोस्तों जो दूसरी न्यूज है वो न्यूज यह है कि इंडियन ओल ने इन्वेस्ट किया है 9,030 करोड का पानी पत के न्यू प्रोजेक्ट के लिए न्यू कुरूड पाइपलाइन के लिए और ये पाइपलाइन का प्रोजेक्ट next 36 मन्त के अंदर complete हो जाएगा दोस्तों ये दोनों ही अच्छी न्यूजे जो first न्यूजे वो है stake की और जो second न्यूजे वो न्यू प्रोजेक्ट की ये दोनों ही अच्छी न्यूजे IUC के लिए अब हम ये जान लेते हैं कि हमें IUC में कहाँ पर add लेनी चाहिए short term में क्या target देखने को मिल सकते हैं दोस्तों IUC में हमें last कुछी विक्के अंदर last 3 to 4 विक के अंदर 20% से जादा का downtrend देखने को मिल चुका है और अभी ये अपने बड़े support के पास आ रहा है 102, 101 की price पर हमें IUC में एक बड़ा support देखने को मिल रहा है और अभी IUC की price चल रही है 108.75 IUC में अगर आप इस price पर 108, 105, 106 की price पर entry लेते हैं तो आप 100 वाला SL compulsory maintain करें क्योंकि अगर IUC 100 break करता है तो हमें IUC में 90 और 95 के भी target देखने को मिल सकते हैं इसलिए आप IUC में entry ले सकते हैं लेकिन 100 रुपेज का SL compulsory maintain करें आप दोस्तों आपको वीडियो पसंद आएगा अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें, share करें और चैनल को जबर सब्सक्राइब करें, जैहिन